हेलो दोस्तों, स्वागत है आज आपका हमारी इस नई वीडियो में। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ साइंस के कुछ क्वेश्चन। अभी कुछ टाइम पहले हमने अपने साइंस के क्वेश्चन का पार्ट वन पढ़ाया था। इसके बाद आज हम आपको पढ़ाने वाले साइंस के क्वेश्चन का पार्ट टू। इसके बाद हम आपको और भी साइंस के क्वेश्चन के पार्ट देंगे और साथ ही उत्तराखंड के भी। तो चलो शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, प्लाज्मा में जल का प्रतिशत होता है। तो आपको बताना है कि प्लाज, प्लाज्मा में जल का प्रतिशत होता है sixty percent, seventy percent, eighty percent या फिर नाइन्टी परसेंट। अगर आपको आंसर पता है तो आप हमें इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इसके लिए हम थोड़ा वेट करेंगे। तो दोस्तों इसका आंसर है नाइन्टी परसेंट। रक्त प्लाज्मा में रक्त का पीले रंग का एक तरल घटक है जिसमें संपूर्ण रक्त की रक्त कोशिकाएं सामान्य रूप से रहती है। प्लाज्मा में कुल रक्त में कुल रक्त की मात्रा लगभग 55% तक होती है। प्लाज्मा में लगभग 90% जल होता है जिसमें प्रोटीन और खनिज, आयन, हार्मोन्स और कार्बन डाइऑक्साइड घुले रहते हैं। इसी के साथ हमारा दूसरा क्वेश्चन है, लार निम्न में से किसके पाचन में सहयोग करती है? तो आपको बताना है किसके पाचन में सहयोग करती है, स्टार्च के, प्रोटीन के, रेशे के या फिर वसा के। अगर आपको पता है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आपको पता है तो आप बता दीजिए। तो इसका आंसर है स्टार्च। लार के भोजन कार्य में शामिल है भोजन का गीला करना, उसे आसानी से निगला जा सके। लार में एंजाइम होता है जो कि स्टार्च और शर्करा को जोड़ता है। इसी के साथ हमारा तीसरा क्वेश्चन है, एंजाइम है। तो आपको बताना है एंजाइम वसा है, आरएनए है, प्रोटीन है कि उपयुक्त में से कोई भी नहीं है। आप हमें बता सकते हैं कमेंट करके। तो अगर आपको इसका आंसर पता है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तो इसका आंसर है प्रोटीन। एंजाइम है प्रोटीन। एंजाइम प्रोटीन होते हैं जिनका निर्माण नाइट्रोजनीय पदार्थ या अमीनो अम्ल के संश्लेषण द्वारा होता है। जैव क्रिया में एक विशेष प्रकार के एंजाइम एक विशेष कार्यों को संपादित करते हैं। ये उसी प्रकार कार्य करते हैं जिस प्रकार एक ताले को खोलने में विशेष चाबी होती है। तो इसी के साथ हमारा ये क्वेश्चन समाप्त होता है। इसी के साथ हमारा चौथा क्वेश्चन है, कंचन एक उन्नत किस्म है। आपको बताना है कि कंचन एक उन्नत उन्नत किस्म है अंगूर की, आंवला का, अमरूद का या फिर आम का। अगर आपको पता है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तो दोस्तों इसका आंसर है कि कंचन एक उन्नत किस्म है। तो कंचन आंवला का एक उन्नत किस्म है। आंवला के फल औषधि गुणों से युक्त होते हैं। इसमें विटामिन सी की मात्रा पाई जाती है। कंचन, कृष्णा, बनारसी आदि इसके उन्नत में विटामिन सी मदद करता है। तो आपको बताना है विटामिन सी किसके अवशोषण में मदद करता है, लोह लोह के, कैल्शियम के, आयोडीन के, सोडियम के। अगर आपको पता है तो आप हमें बता सकते हो।
तो दोस्तों इसका आंसर है फर्स्ट, लोह के। इसी के साथ हमारा छठा क्वेश्चन है, निम्नलिखित विटामिनों में से कौन सा विटा, विटामिन शरीर में भंडारित नहीं होता है? आपको बताना है कि हमारे शरीर में भंडारित नहीं होता है, vitamin A, vitamin C, vitamin D या फिर विटामिन ई। तो दोस्तों इसका आंसर है विटामिन सी। आपको पता होना चाहिए कि विटामिन सी जल में विलय होता है, जो शीघ्र ही मूत्र के साथ उत्सर्जित हो जाता है तथा ये हमारे शरीर में संचित नहीं हो पाता है। विटामिन सी हमारे शरीर में संचित नहीं हो पाता है। इसी के साथ हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइक्लोट्रॉन किसको त्वरित करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है? आपको बताना है कि साइक्लोट्रॉन त्वरित करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है न्यूट्रॉन को, प्रोटॉन को, परमाणु को या फिर आयन को। अगर आपको आंसर पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो इसका आंसर है प्रोटॉन। साइक्लोट्रॉन एक ऐसा उपकरण है जिसके द्वारा प्रोटॉन, कण तथा ड्यूट्रॉन आदि के उच्च वेग को उत्पन्न किया जाता है। इसी के साथ हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य पर ऊर्जा का निर्माण होता है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको बताना है कि सूर्य पर ऊर्जा का निर्माण होता है नाभिकीय विखंडन द्वारा, नाभिकीय संलयन द्वारा या फिर ऑक्सीकरणीय अभिक्रियाओं द्वारा या अवकरण अभिक्रियाओं द्वारा। तो अगर आपको पता है तो आप बता सकते हो इसका आंसर। तो इसका कुछ, इसका आंसर है सेकंड वाला, नाभिकीय संलयन द्वारा। तो इसका आंसर है नाभिकीय संलयन द्वारा। इसी के साथ हमारा नौवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित तत्वों में से कौन जब वायु तथा अंधेरे में रखा जाता है तो श्वेत दीप्त हो उठता है? तो अगर आपको इसका आंसर पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। लाल फास्फोरस है या श्वेत फास्फोरस है या सिंदूरी फास्फोरस है या फिर बैंगनी फास्फोरस है। तो इसका आंसर है श्वेत फास्फोरस। अंधेरे में सफ़ेद फास्फोरस को वायु पे रखने पर उसमें उसमें से पीला हरा प्रकाश उत्सर्जित होता है, जिसकी गंध लहसुन जैसी होती है। जिसकी गंध होती है वो एक लहसुन जैसी होती है। सफ़ेद फास्फोरस के इस दीप्त ग्लो को रासायनिक संदीप्ति कहते हैं। वायु से बचने के लिए सफ़ेद फास्फोरस को जल में रखा रखा जाता है, क्योंकि साधारण ताप पर वायु में यह जलने लगता है। इसी के साथ हमारा अंतिम क्वेश्चन है, जर्मन सिल्वर में चांदी का प्रतिशत होता है। आपको बताना है कि जर्मन सिल्वर पर चांदी का प्रतिशत होता है वन परसेंट, फाइव परसेंट या फिर जीरो परसेंट या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका आंसर है जी, तो इसका आंसर है जीरो परसेंट। जर्मन सिल्वर में चांदी होती है जीरो परसेंट। जर्मन सिल्वर पर निकिल सिल्वर तांबा होता है फिफ्टी परसेंट और निकिल होता है फिफ्टीन परसेंट, चांदी इसमें नहीं होती है। तो धन्यवाद दोस्तों।